Hello my dear friends, कैसे हो भाई आप सभी लोग। उम्मीद करता हूँ सब लोग बढ़िया होंगे और बढ़िया तरीके से आप सभी लोगों की दीपावली चल रही होगी। और इसी दीपावली पर और ज़्यादा रोशनी देने के लिए jrf अड्डा आप लोगों के लिए लेकर के आया है डी ट्वेंटी। ठीक है, दीपावली ट्वेंटी पर ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट मिल रहा है। आप किसी भी jrf अड्डा के कोर्स को या टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं और इन नंबर पर आप कॉल करिए, कॉल करके आप चीज़ें डिटेल में जानकारी प्राप्त कर लीजिए। लेकिन मौका सिर्फ आपको कब तक का है, फोर्टीन्थ ऑफ नवंबर तक का है ये, तो इस चीज़ के लिए ध्यान रखिए। और अब आ जाते हैं हम फटाफट रैपिड फायर हमारे एमसीक्यू की ओर। पाँच से दस सेकंड का समय आप सब लोगों को मिलेगा, इसलिए करना क्या है, जल्दी जल्दी कमेंट करके आंसर बताना है और हम भी फिर आगे जल्दी जल्दी करते हुए चलेंगे। ठीक है, तो ये पहला क्वेश्चन, दो हज़ार इक्कीस में विश्व का कौन सा देश अग्रणी इस्पात उत्पादक और निर्यातक रहा था? ये पेपर आपका, मतलब ये क्वेश्चन है जो दो हज़ार बाईस के आसपास का है, तो ये यूं कह लो कि ये उस समय का करंट अफेयर का क्वेश्चन आपको मिल जाता है। सही जवाब कौन सा मिलेगा, वो है चाइना। ठीक है, चीन सही जवाब मिलेगा। अगला, अगला क्या बोल रहा है ये, टोकोपोलिस सिलिकॉन फॉरेस्ट और सिलिकॉन घाटी किन शहर में है? ये क्वेश्चन भी मैं पहले करवा चुका हूं, तो फटाफट से रिवाइज करेंगे। ठीक, Tokopolis silicon forest and silicon valley valley कौन सी जगह पर हमें मिल जाएगी? तो सही जवाब जो हमें मिल रहा है वो क्या मिलेगा हमें, वो हमें मिल जाता है सिएटल और सैन फ्रांसिस्को में। बिल्कुल ए बी ये सी करो भाई, ये डी क्यों कर दिया इसने। अगला, निम्नलिखित में से उस शहर को पहचानिए जिसमें सीओपी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की सत्ताईसवीं बैठक हुई थी। करंट अफेयर का क्वेश्चन आपका बन सकता है कि कोप अट्ठाईस की बैठक कहां पर होगी, क्योंकि अब भी नवंबर दिसंबर में ये बैठक होनी है। ठीक, तो फिलहाल तो ये सत्ताईस का है, पुराना करंट अफेयर, नए में सीओपी अट्ठाईस पर ध्यान रखते हुए चलना। शर्म अल शेख, मैड्रिड, बॉन या ग्लासगो, तो बिल्कुल सही जवाब आपका मिलेगा शर्म अल शेख। जिन्होंने सही जवाब दिया बहुत बढ़िया, शानदार, लाजवाब, जबरदस्त। अगला पॉइंट है, फिर से कह रहा हूं फटाफट पढ़ते हुए चलेंगे, ठीक है, फटाफट देखेंगे क्योंकि हम बहुत ज़्यादा यहाँ पर डिस्कशन नहीं करेंगे। देखते हैं क्योंकि पुराने क्वेश्चन है तो कितनी जल्दी आप रिकॉल करते हो। ये क्वेश्चंस जो है वो अलग-अलग टाइम पर अलग-अलग मैंने पुराने हमारे क्लासेस में करवाए हुए हैं, तो आपकी रिकॉलेशन पावर यहाँ पर हम चेक करने वाले हैं। ठीक, अब ये भी उस समय का करंट अफेयर का क्वेश्चन है, दो हज़ार अट्ठारह के आधार पर अवरोही क्रम बोल रहा है अफ्रीका में जहां पर कम पोषण है। ठीक, कम पोषण है तो सही जवाब कौन सा मिलेगा आपको, वो मिलता है बी पॉइंट, यानी कि सबसे कम पोषण कहां पर मिलेगा, तो वो मिल जाता है आपको पूर्वी अफ्रीका में। उससे कम पोषण आपको उप सहारा में मिलेगा, फिर पश्चिमी अफ्रीका में मिलता है, और उत्तरी अफ्रीका में क्या मिल जाता है, घटते क्रम में, तो सर्वाधिक क्या मिल जाता है हमें, न्यूनतम पोषण, मतलब ये घटता हुआ क्रम है, ठीक है, अवरोही क्रम की हम बात कर रहे हैं, ज्यादा से कम की ओर न्यूनतम पोषण यहाँ पर ज्यादा मिलेगा मैक्स, और यहाँ पर इनमें सबसे कम मिलेगा। उत्तर अफ्रीका, इजिप्ट वाला रीजन, इतना कुपोषण थोड़ी होगा वहां पर। कौन सी पुस्तक अल्फ्रेड थॉयर महान द्वारा लिखी गई है? अल्फ्रेड थॉयर द्वारा कौन सी किताब लिखी गई है? Influence of the influence of sea power and history, the life of Nelson, the influence of sea power upon French Revolution and empire, the geographical pivot of history. बताइए क्या सही जवाब मिल जाएगा इसका? तो बिल्कुल इन्होंने जो किताब लिखी है वो कौन सी मिलती है हमें? ए, बी और सी किताब हमें मिल जाती है। ये तीन किताबों को लिखने का काम अल्फ्रेड थॉयर ने किया था। आप लोग साथ ही साथ वीडियो कंप्लीट होने के बाद क्या करना है, मुझे कमेंट में आंसर बताना, कमेंट करके कि ये किताब किसने लिखी थी, ठीक है। ये कुछ चीजें हैं जो आप तुरंत से क्या करो, नीचे के कमेंट करके मुझे बता दो, ठीक। अगला, निम्नलिखित में से किस देश को एक राष्ट्र के रूप में नहीं मान, एक राष्ट्र राज्य के रूप में नहीं माना जाता है? किसको नहीं माना जाता है राष्ट्र राज्य के रूप में? Consider, not consider as a nation state. तो सही जवाब मिल जाता है वो है बेल्जियम। सही जवाब कौन सा मिलता है? बेल्जियम। कौन सा विद्वान है जिसने क्रमबद्ध प्रादेशिक भूगोल के द्विविभाजन की आधारशिला रखी थी? ठीक, क्या बोल रहा है ये? ये कह रहा है कि, ठीक है, ये कह रहा है कि डायो dichotomy of symmetric versus regional geography. ठीक, क्रमबद्ध प्रादेशिक भूगोल के द्विभाजन के आधारशिला रखने वाला कौन व्यक्ति है? अब तक आप समझ चुके होंगे, अब तक आप समझ चुके होंगे कि, और अगर आपका आंसर डार्विन है तो भाई बहुत बढ़िया, वेरी गुड सभी लोगों को। ठीक है, अगला, ज्योग्राफिकल ट्रायज 17 का वॉल्यूम किसने लिखा था? ज्योग्राफिकल ट्रायज 17, ठीक है, इसका वॉल्यूम किसने लिखा था? टॉलमी, स्ट्रैबो, बेट्स या जेरोम? टॉलमी, स्ट्रैबो, बीट्स या जेरोम? बताइए क्या इसका सही जवाब हमें मिल जाएगा? तो इसके सही जवाब की ओर हम चले तो वो हमें मिल जाता है कौन सा? बेट्स। ठीक है, सही जवाब बेट्स। एरेस्थोथनीज और हिप्पार्कस द्वारा पृथ्वी का आकार, आकृति और परिधि के बारे में वैज्ञानिक परीक्षण कौन सी जगह पर किए गए थे? ठीक है, तनाइस, टायरस, एबिडोस या अलेक्जेंड्रिया, कौन सी जगह पर ये इन्होंने परीक्षण किए? बताओ जल्दी से, क्या इसका सही जवाब हमें मिल जाएगा?
कौन सी जगह पर इन्होंने परिवर्तन का काम किया था, अपने एक्सपेरिमेंट को अंजाम दिया था? तो सही जवाब मिल जाता है हमें, और वो है अलेक्जेंड्रिया, इजिप्ट के पास। ठीक है, अगला, निम्नलिखित में से मानव भूगोल भूगोलवेत्ता नहीं है, not not a humanistic geographer. मानव भूगोलवेत्ता कौन सा नहीं है? तुवान, कर्क, क्रिप्टोनकिन या स्ट्रैबो। ठीक है, तो कौन सा मानव भूगोलवेत्ता नहीं है? तो सही जवाब क्या मिल जाएगा? वो है डी पॉइंट स्ट्रैबो। सही जवाब है डी स्ट्रैबो। खेतों खेतों की वास्तविक श्रम उत्पादकता की तुलना तार्किक आर्थिक व्यक्तियों के रूप में कार्यरत कार्यरत किसान द्वारा निर्णय प्रक्रिया को अनुकृत करने करके प्राप्त की जा सकने वाली उपलब्धि के साथ की गई है। ठीक है, खेतों में जो लोग काम कर रहे हैं और जो व्यक्ति क्या कर रहा है, एक निर्णयात्मक, ठीक है, किसानों के तौर पर इंटेलेक्चुअल तरीके से काम करके अपनी उपलब्धता जता रहा है, उसकी तुलना किसने करी है? निम्नलिखित में से किस भूगोलवेत्ता ने यह अध्ययन दिया? सही जवाब की ओर जाएंगे, वो है बोलप। ठीक है, वो है बोलप। पंजाब में चावल उत्पादन सिंचाई की उपलब्धता पर निर्भर करती है, बिल्कुल ठीक है। उपयुक्त कथन द्वारा किस प्रणाली से किस प्रकार के संबंध की व्याख्या की जा सकती है? श्रेणी संबंध, समानांतर पृष्ठपोषण, जटिल संबंध। सिंचाई ज्यादा, उत्पादकता ज्यादा, बताइए कैसा संबंध मिल जाएगा ये? तो ये हमें डायरेक्ट रिलेशन मिल रहा है। ये क्या मिल रहा है हमें? डायरेक्ट रिलेशन मिल रहा है, सिंचाई ज्यादा और उत्पादकता ज्यादा की बात कर रहा है ये। ठीक है, चलो अगला पॉइंट है, आगे देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी किताब के लेखकों का युग्म सही नहीं है? युग्म सही नहीं है। द ह्यूमन नहीं, human geography welfare approach DM Smith ने लिखी, ज्योग्राफी एंड ज्योग्राफर्स हर्वे ने, radical geography R Pate, geographical introduction of the history L Favors. चलो तो सही जवाब की ओर चलेंगे और सही जवाब आप लोगों का क्या मिल जाएगा? कौन सा सही मैच नहीं है? बी सही मैच नहीं है। ठीक है, हर्वे ने ये किताब नहीं लिखी थी। तो आप लोग मुझे कमेंट करके बताना। फिर से एक और क्वेश्चन आप लोगों के लिए छोड़ता जा रहा हूं क्योंकि आज आप लोगों के लिए बहुत सारे क्वेश्चन है। कमेंट करके बताना कि ये किताब लिखी किसने थी, इसका ऑथर कौन था। ठीक है, चलो अब आगे देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी सूचना तुंगता मापी आवृत्ति ग्राफ में प्रयोग की जाती है? स्थानिक ऊंचाई, जनसंख्या घनत्व, समुच्चय रेखा या संचयी आवृत्ति। तुंगता मापी यानी ऑल्टीमेट्रिक फ्रीक्वेंसी ग्राफ में यूज की जाती है। ऑल्टीमेट्रिक फ्रीक्वेंसी ग्राफ में किसका यूज करते हैं हम?
चलो तो सही जवाब क्या मिल जाएगा आपका? सही जवाब आपका मिल जाता है स्पो स्पॉट हाइट, स्थानिक ऊंचाई। स्थानिक ऊंचाई का यहाँ पर हम इस्तेमाल करते हैं। जनसंख्या घनत्व का ऊंचाई से कोई मतलब नहीं है, समुच्चय रेखा है, बराबर ऊंचाई को मिलाने वाली रेखाएं हमें मिल जाती है और संचय आवृत्ति क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी स्टैटिक्स में हमें मिलती है। ठीक, किस प्रकार के मानचित्र को मानारेख कहा जाता है? तो भैया मानारेख क्या है? एक मानचित्र जिसमें बहुत सारे छोटे-छोटे क्षेत्र जैसे कस्ब क्षेत्र जैसे कस्बों और गांवों को सूक्ष्म तरीके से दिया जाता है विवरण। भारतीय सर्वेक्षण का मिनिलियन पत्रक मिलता है हमें। वह मानचित्र जिस पर स्थानीय वितरण के आंकड़ों को प्रदर्शित करने के लिए रेखाचित्र और आलेखन ग्राफ अध्यारोपित किए जाते हैं, बिना मापक कच्चा रेखांकन होता है ये। सही जवाब बिल्कुल सी, जिसने है सी दिया, बहुत बढ़िया, लाजवाब, शानदार, जबरदस्त। ठीक है, तो बिल्कुल टेंशन नहीं है। जब हम स्थानीय वितरणों को प्रदर्शित करने के लिए रेखाचित्र और ग्राफ का इस्तेमाल करते हैं तो उसको मानारेख कहा जाता है। ठीक है, क्या कहा जाता है? मानारेख कहा जाता है उसे। निम्नलिखित में से कौन भारतीय समूह और बोली जाने वाली भाषा का सही कॉम्बिनेशन हमें मिलता है? निम्नलिखित में से कौन भारतीय भाषा समूह और बोली जाने वाली भाषा का जोड़ा? तो बिल्कुल यहाँ पर सही जोड़ा कौन सा मिल जाता है? तो वो सिर्फ एक मिलता है, वो है उत्तरी द्रविड़ भाषा उड़ीसा में बोली जाती है। ठीक है, डार दर्डिंग निकोबार में नहीं बोली जाती है, मानखेम आसाम के इलाके पे नहीं है, और मुंडा जम्मू कश्मीर वाला रीजन नहीं, झारखंड वाला रीजन मिलेगा आपको। अगला पॉइंट है, कौन सा युग में सही नहीं है? फिर से एक और आसान क्वेश्चन, दक्षिण भारत में पाल घाट, पाल घाट, भोर, सोन। ठीक है, ये चार इंपॉर्टेंट मिल जाता है हमें, भोर घाट, पाल घाट, ठीक है, नहीं भोर, थाल, पाल, सोन, ये इस तरीके से सीक्वेंस में हमें मिल जाते हैं दक्षिण भारत की ओर। ठीक, तो सही जवाब जो सही मैच नहीं है वो है थाल घाट, क्योंकि क्या है ये अहमदाबाद नहीं है, ये महाराष्ट्र को मुंबई को टच करता है ये। ठीक है, अगला, बहुउद्देशीय परियोजना जो नदी गलत बताई गई है। आसान क्वेश्चन है, माता टेला, बानास, बाणगंगा, सोन, उकई, ताप्ती, पापनाशम, ताम्र नदी। तो माता टेला बांध गलत दिया गया है, बनास नदी पर नहीं मिलता है। ये कौन सी नदी पर मिलता है? सबसे कम भूकंप संवेदनशील जोन, जहां सबसे कम भूकंप आता है वो क्या होगा? पुरानी चट्टानों का बना होगा, गोंडवाना चट्टानों का बना होगा। तो कौन सा क्षेत्र मिल जाएगा गोंडवाना चट्टानों का? तो बिल्कुल ठीक है, बुंदेलखंड का क्षेत्र हमें मिलेगा गोंडवाना चट्टानों का क्षेत्र। ठीक है, अगला, कौन सा समूह सही नहीं है? काल बैसाखी पश्चिम बंगाल में, चेरी ब्लॉसम आंध्र प्रदेश, आम्रवृष्टि कर्नाटक या बारदोली छीड़ा असम में। तो गलत मैच जो किया गया है वो बी चेरी ब्लॉसम कर्नाटक में हमें मिल जाता है, ना कि असम में हमें मिलता है। बाकी तीनों के तीनों ऑप्शन बिल्कुल सही मिलते हैं। ऊंचाई के संग तापमान में कमी आती है, तो हम ये देखते हैं सबसे पहले ऊंचाई के संग तापमान में कमी आती है, फिर ऊंचाई के संग तापमान बढ़ता है, फिर ऊंचाई के संग तापमान कम होता है, फिर ऊंचाई के संग तापमान बढ़ता है। तो सबसे पहले क्या आ जाता है? क्षोभ मंडल आ जाएगा यहाँ पर, ठीक, क्षोभ मंडल आ जाएगा जहाँ कमी होगी। समताप मंडल में बढ़ रहा है तो समताप मंडल हट गया, फिर मध्य मंडल आ जाता है तो यहाँ कमी हो रही है, फिर तापमंडल आ जाता है तो यहाँ फिर से बढ़ गया, ये भी हट गया, यानी कि ऑप्शन आपका बी और सी आपको मिल जाएगा, ऑप्शन बी एंड सी। ठीक है, जलीय पारिस्थितिकी तंत्र है, जलीय पारिस्थितिकी तंत्र बहुत आसान क्वेश्चन, बहुत आसान क्वेश्चन। बताओ जलीय पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा हमें मिलेगा? तो सही जवाब की ओर चलते हैं। जलीय पारिस्थितिकी तंत्र घास भूमि, आर्द्रभूमि, डेल्टा या वन क्षेत्र। तो सही जवाब हमें क्या मिल जाएगा? घास, अच्छा आर्द्र भूमि और डेल्टा, घास भूमि भी जमीन का है, वन क्षेत्र भी टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम है, तो इसलिए आंसर फिर से बी और सी, यानी कि सी ऑप्शन मिल गया आपको। ठीक है, अगला पॉइंट, रासायनिक अपक्षय का उदाहरण है। अपभ्रंश के साथ चट्टान की गति, लोहे के धातु में जंग लगना, फ्लेस्पार का मृत्तिका में विखंडन या एसिड एक्शन। तो रासायनिक क्रिया कहाँ पर मिल जाती है? चट्टान की गति रासायनिक क्रिया नहीं होगी, लोहे में जंग लगना होगा, ठीक है, फ्लोस्पार मिट्टी में मिल जा रहा है वो भी ठीक है, और एसिड रेन है वो भी ठीक है, यानी कि ए को काट दो तो ऑप्शन आपका बी, सी और डी मिलेगा। ठीक, Which of the following statement is true about the aerosol in the atmosphere? Atmosphere में एरोसोल के बारे में सही कथन बताओ। एटमॉस्फेयर में एरोसोल के बारे में कि एरोसोल समुद्री लवण महीन धुआं परागण कालिक होता है, बिल्कुल ठीक है, एरोसोल यही होता है भैया। वायु में एरोसोल सूर्यास्त और सूर्योदय के समय पर लाल रंग में आ, लाल रंग और संतरे रंग को बिखेरने में योगदान देता है, तो बिल्कुल ठीक है, ये भी आंसर बिल्कुल सही है आप लोगों का। और एरोसोल मेसोस्फीयर में रहता है, गलत है भैया, ये तो हमारे आसपास में क्षोभ मंडल में, तो इसलिए सी ऑप्शन के गलत होते ही ऑप्शन आप लोगों का ए मिल गया है। ठीक है, अगला, निम्नलिखित में से सुरक्षा स्थल गिर, गिरिसिर शहर, मतलब ऐसे शहर जो सुरक्षा की दृष्टि से पहाड़ों के ऊपर बनाए गए हैं, पहाड़ों के ऊपर हिल टॉप साइट्स हैं, पहाड़ों के ऊपर कौन कौन सी चीजें मिलती हैं, तो ध्यान रखना वो कौन सा मिल जाता है आपको, इबेडन मिल जाता है और एडिवन मिल जाता है हमें।
ए और सी सही जवाब हमें मिलता है। ठीक है, चलो अगला, उलमैन के अनुसार आंतरिक क्रिया के आवश्यक घटकों में शामिल किया जाता है, तो इसका भी सही जवाब आपको पता चल ही गया है, ए शामिल किया जाएगा, मध्य अवसर और स्थानांतरितता ट्रांसफरेबिलिटी, तो सी सही जवाब मिलेगा। सांस्कृतिक क्षेत्र और राज्य हदाती कहाँ का है? खानदेश, बागेलखंड, रोहिलखंड और मालवा रीजन। तो भैया कौन सा सुमेलित है ये आपको बताना है। ठीक है, तो मालवा रीजन आपको मिल जाता है, हदाती क्षेत्र आपको मिल जाता है, खानदेश मिल जाता है, बाघेलखंड बिहार नहीं मिलेगा, रोहिलखंड मध्य प्रदेश नहीं मिलेगा, यूपी के आसपास का रीजन ये हमें मिलता है। तो आपका ऑप्शन है ए, बी और ई ऑप्शन। ठीक, which of the following represent means adjustable नहीं एट्रीब्यूट ऑफ जेल। जेल के बारे में, जेल नहीं जाति, जाति के बारे में आपसे ये पूछ रहा है, जाति की प्रमुख विशेषताएं कौन-कौन सी मिल जाती है हमें? तो ये पदसोपानिक होती है, बिल्कुल एक ऊंची एक नीची उससे नीची जाति मिलती है हमें। जाति में व्यवसाय अपरिवर्तनीय होते हैं, बिल्कुल ठीक है भैया, कुम्हार की जाति कुम्हार की ही रहेगी चाहे लड़का कोई भी बन जाए। ठीक है, क्या बोल रहा है, जाति के सदस्य विषमांगी संस्कृति साझा करते नहीं, सबकी एक जैसी संस्कृति होती है। कुलीन उपलब्धि और कुलीनता का प्रतिफल विभिन्न इकाइयों पर अन्योन्य क्रिया को निर्धारित करता है, नहीं। ठीक है, और जातियां संगोत्री इकाई है, बिल्कुल सब एक ही गोत्र के संबंध रखते हैं। ठीक है, second last question, which of the following criteria use to study the state of political geography. बोल रहा है राज्य के अध्ययन के बारे में कौन-कौन से मापदंड अपनाने चाहिए। सही जवाब क्या मिल जाएगा इसका? तो सही जवाब मिल जाएगा इसका प्रत्येक क्षेत्र के व्यक्तियों पर सत्ता और कानून बिल्कुल नहीं है, अंतर्राष्ट्रीय समुदाय का महत्वपूर्ण भाग नहीं, सीमाओं के भीतर भाग निश्चित हो, बिल्कुल सभी व्यक्तियों का प्रशासन में हो और एक दूसरे के सहयोग से चीजों का संचालन किया जा सके। ठीक है, और लास्ट क्वेश्चन, नाइट्रोजन किसमें शामिल होता है? अमीनो एसिड में नाइट्रोजन होता है, ओजोन ओ थ्री नाइट्रोजन नहीं है। ठीक है, और कार्बन मोनोऑक्साइड नाइट्रोजन नहीं है। बी और ई हटा दो, बी हटा दो, बी हटा दो, ई हटा दो, ऑप्शन अपने आप आप लोगों का सी मिल गया है। ठीक है, तो ये तो कुछ फटाफट के क्वेश्चन हमारे सामने मिल रहे थे। इसके अलावा आप लोगों को पता भैया दीपावली चल रही है, तो दीपावली के उपलक्ष्य पर आप सब लोगों को jrf अड्डा की तरफ से डी ट्वेंटी का डिस्काउंट, आप किसी भी टेस्ट सीरीज पर किसी भी कोर्स पर आ जाइए, आपको इस समय पर ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। बस ध्यान रखना चौदह नवंबर लास्ट डेट है। बाकी नंबर्स दिए गए हैं ऊपर, नंबर पर कॉल करो, पूरी जानकारी ले सकते हो। क्लास जरूर से पसंद आई होगी, पसंद आई तो क्लास क्या कर लो, फटाफट से लाइक कर दो, शेयर कर दो अपने दोस्तों के संग। मिलते हैं फिर अगली क्लास में, आप अपना ध्यान रखिए। Take care and bye bye.